Hello everyone and welcome to my channel Genius Expert. और आज हम लोग यहाँ पे 26 बी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर सेवन से करने वाले हैं, ठीक है। तो इससे पहले के क्वेश्चंस जो हो चुके हैं, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम है आप पहले जाके देख सकते हैं। लास्ट में आपका एंड में आपका आ जाएगा प्लेलिस्ट, वहाँ से आप देख सकते हैं। अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, मेरे चैनल को क्लिक करके आप प्लेलिस्ट के ऑप्शन पे या फिर आपका वहीं पे सब पार्ट्स किया हुआ है, आप वहाँ पे मैथ्स में जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब चलिए let's see seventh number question. Question है आपका यहाँ पे पॉइंट पहले लिख लेते हैं, ठीक है। पी आपका दे रखा है टू थ्री फाइव, क्यू है आपका minus four seven minus seven, ठीक है। और आपका फिर आर दे रखा है minus two one minus ten, और एस आपका दे रखा है फोर माइनस थ्री टू। तो आपको यहाँ पे दे रखा है so that the points P Q R S, सभी के कोऑर्डिनेट्स दिए, are the vertices of a rectangle. आपको रेक्टेंगल प्रूव करना है, ठीक है। प्रॉपर्टीज हमें याद रखना होगा, ठीक है। इससे पहले की वीडियो में जो है हम प्रॉपर्टीज हालांकि बता चुके हैं। पैरेललोग्राम वाला केस हुआ था कि पैरेललोग्राम में आपको रेक्टेंगल नहीं है ऐसा प्रूफ करना है, तो वहां से आपको प्रॉपर्टीज का आइडिया मिल गया होगा, ठीक है। तो लेट्स से कि ये हमारा रेक्टेंगल है, लेट्स से हमारा ये रेक्टेंगल। अब इस रेक्टेंगल में आपका suppose A B C D, ठीक है, ये हो गया। तो ये लेने का भी तरीका बताए थे, ये आपको सही सीक्वेंस में लेना होगा, ठीक है, वरना आपका आंसर गलत। रेक्टेंगल का मतलब सभी साइड्स क्या होंगी, अपोजिट साइड्स इक्वल होंगी, और क्या होगा कि उनके जो डायगोनल्स होंगे वो भी बराबर होंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो यहां से हम यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे P, यहाँ पे Q, यहाँ पे R, यहाँ पे S कर लीजिएगा आप, ठीक है। तो सो आप यहाँ पे समझ रहे हैं हालांकि। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, पी क्यू और आर एस बराबर होंगे, पी क्यू निकाल लेते हैं, टू माइनस पी क्यू, तो माइनस माइनस प्लस हो गया इसका स्क्वायर, यहाँ से आपका थ्री माइनस सेवन का स्क्वायर और यहाँ से आपका फाइव माइनस माइनस प्लस इसका स्क्वायर, ठीक है। पी क्यू यहाँ से आ जाएगा, ये देखिए ये हो गया सिक्स, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, यहाँ से आपका देखिए फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, यहाँ से आप देखेंगे तो आपका सेवन फोर अलेवन होता है, ट्वेल्व, ट्वेल्व का square one forty four, add कर लेंगे फोर सिक्स टेन, टेन और six sixteen, one carry four one five, five three eight, eight one nine, one रह गया, ठीक है। तो ये होता है थर्टीन का स्क्वायर, ठीक है। सो हम निकालना नहीं है हमें, तो बस क्या करना है, आंसर चाहिए बस, केवल और केवल आंसर। पी क्यू आ गया, आर एस दे देते हैं, निकालते हैं। तो आर एस के लिए वही करेंगे हम, आर हो गया minus two, S minus four का स्क्वायर, यहाँ से आपका वन, यहाँ से आपका माइनस माइनस प्लस थ्री का स्क्वायर और प्लस यहाँ पे आपका हो गया माइनस टेन और यहाँ पे आपका हो गया माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है। तो आर एस आपके पास कितना आ जाएगा, ये देखिए सिक्स, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, यहाँ से आपका सेवन, सेवन का स्क्वायर, सॉरी ये फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ठीक है। और यहाँ पे आपका ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, वही चीज़ है तो, तो यहाँ से आपका वन नाइन्टी सिक्स यूनिट्स आ जाएगा, ठीक है। तो आर एस पी आर बराबर आ गए, यहीं पे लिख देते हैं पहले तो, ये आपके हो गए इक्वल, ठीक है। तो अब हम निकालते हैं पी एस और क्यू आर, ठीक है। पी एस, पी हो गया टू माइनस एस हो गया फोर, इसका स्क्वायर कर लेंगे, ऐड करेंगे three minus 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 plus three का स्क्वायर, और यहाँ पे आपका फिर फाइव माइनस टू का स्क्वायर, तो आपका यहाँ से पी एस कितना आ जाएगा, ये आपका हो गया टू का स्क्वायर फोर, और यहाँ से आपका नाइन का स्क्वायर नाइन नाइन एटी, ये आपका सिक्स हुआ, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ठीक है। तो थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और यहाँ पे आपका, यहाँ पे आपका फिर थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, ठीक है, टू का square three plus three six thirty six, और यहाँ पे थ्री नाइन, ठीक है। कैलकुलेशन यहाँ पे आप ऐड करेंगे, ये हो गया ten nine nineteen one carry three one four forty nine, seven आता है, ठीक है। हमें यूनिट्स निकालना नहीं है तो हम एज it is छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे पी एस के बाद हमें क्यू आर निकालना है, क्यू आर के लिए देखिए क्यू माइनस फोर, आर है माइनस टू, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे आपका सेवन, और यहाँ पे आपका देखिए क्या है वन, माइनस वन का स्क्वायर प्लस, ये आपका माइनस सेवन और ये आपका माइनस माइनस प्लस इसका square. Q R equals to ये हो गया आपका टू का स्क्वायर फोर, ये हो गया आपका सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ये हो गया आपका नाइन का स्क्वायर, ठीक है, तो nine nine eighty one, eighty one, nine है क्या, सेवन है, सेवन, ध्यान से, थ्री, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, इसको कर देंगे नाइन, तो ये बिल्कुल इसी के इक्वल आ रहा है फोर्टी नाइन यूनिट्स, ठीक है। तो यहाँ से पी एस और क्यू आर क्या हो गए इक्वल फोर्टी नाइन यूनिट्स, और अदरवाइज कह सकते हैं आप इसको सेवन यूनिट्स, ठीक है, बात एक है। तो यहाँ से हम कंक्लूड करते हैं कि आपका अपोजिट साइड्स इक्वल आ गए। अब हमें डायगोनल्स भी तो इक्वल दिखाना है, तो वो भी दिखा देते हैं। डायगोनल्स, डायगोनल पी आर, ठीक है, पी आर क्या हो जाएगा हमारा, पी है ये आर है, टू माइनस पहले से है प्लस हो जाएगा, ये देखिए आपका थ्री माइनस वन का स्क्वायर। अच्छा ये जो है ना बहुत ही ज़्यादा स्पीड में हम कर रहे हैं, ठीक है, कैसे कर पा रहे हैं ना, ये आपको मेरा फर्स्ट जो आपका होगा वन टू थ्री क्वेश्चन जो सॉल्व किए उसमें हम बताएँ आपको यहाँ पर X one X two Y one Y two कैसे लेना है, ठीक है। तब आप उसको देखेंगे तो आपको बहुत ईजी में लगने लगेगा और इजी वे में आप सॉल्व करने लगोगे, ठीक है। कुछ कुछ करेक्शंस भी करवाए थे आर एस अग्रवाल में, कुछ कुछ आपके मिसप्रिंट गलत हैं, ठीक है, क्वेश्चन को करेक्ट करवाए थे, ठीक है, हालाँकि तो उसको भी देख लीजिएगा। तो आपका क्वेश्चन जो है number I think so three और फाइव में करेक्शन हुआ था, ठीक है, थ्री और फाइव में। अभी देखें आप आ, मेरे चैनल पर वीडियोस को जो है आप अभी उस वीडियो को देखें, उसमें आपका करेक्शन है और आपको पता चलेगा कैसे आपका ये आपको X one X two Y two Y one इस तरह आपको लेना है, ठीक है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो देन फाइन, और कुछ करेक्शंस है वो आप देख लीजिएगा। तो यहाँ से आपका पी आर ले रहे थे हम, पी और आर, ठीक है। तो अब हमारा फाइव हुआ, फाइव में हम करेंगे माइनस, माइनस टेन है ऑलरेडी तो प्लस हो गया, इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से पी आर कितना आ जाएगा हमारा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, टू का स्क्वायर फोर, फिफ्टीन का स्क्वायर, फिफ्टीन का स्क्वायर देखिए five five twenty five, one two two, two twenty five, तो that means यहाँ से ट्वेंटी, ट्वेंटी ऐड कीजिएगा तो five four two, two forty five units, ठीक है। तो कैलकुलेशन सही है, चेक करते हैं। कैलकुलेशन यस परफेक्ट सही है, चलिए सही है। कैलकुलेशन ज़रूर चेक कीजिएगा आप बीच बीच में, आप सॉल्व कर रहे हो आप कैलकुलेशन ज़रूर चेक कीजिएगा। देखिए हम पी आर निकाल चुके, अब हमें क्यू एस का डायगोनल निकालना है, ठीक है। क्यू एस डायगोनल, क्यू एस के लिए हम क्यू ले रहे हैं यहाँ minus four minus four square, यहाँ पे आपका सेवन माइनस माइनस हो गया प्लस थ्री का स्क्वायर, यहाँ पे आपका हो गया माइनस सेवन माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है। तो क्यू एस कितना हो जाएगा, तो आपका यहाँ पर, तो यहाँ पे हो गया सिक्सटीन, और यहाँ से देखिए एट एट सिक्सटी फोर, ठीक है, इसका स्क्वायर करेंगे बेसिकली। देखिए माइनस फोर माइनस फोर, चलिए सही है। यहाँ पे आपका सेवन और यहाँ पे प्लस थ्री, ठीक है, और यहाँ पे आपका माइनस सेवन, ये सही है। चलिए यहाँ पे अब आपका यहाँ पे कितना हो गया टेन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, और यहाँ पे आपका देखिए यहाँ पे आपका हो गया नाइन, नाइन का स्क्वायर करेंगे हम तो नाइन नाइन एट्टी वन, ठीक है। तो आपको यहाँ से आप ऐड कर लीजिए, ये हो गया फाइव, और यहाँ पे आपका एट और सिक्स, नाइन सिक्स होता है fifteen, fourteen one carry one one two. चलिए ये अगर आपका इक्वल नहीं आता ना, ये दोनों इक्वल आने चाहिए डायगोनल्स, और डायगोनल इक्वल नहीं आता that means आपके कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ है, ठीक है। चेक करेंगे इसको ज़रूर। तो यहाँ से आप कंक्लूड करते हो कि डायगोनल जो है हमारा पी आर बराबर क्यू एस है, ठीक है। तो जब आपका ये दोनों इक्वल हैं, हेंस हम यहाँ से प्रूव कर सकते हैं, hence P Q R S is a rectangle, ठीक है। तो, तो ये सब आगे के कंक्लूजन आप लिख लोगे, as it has its opposite sides are equal and the diagonals are also same, ठीक है। ये आप खुद से लिख लेना, ठीक है, ये हम नहीं लिख रहे हैं यहाँ पर, प्रूव हो गया है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, नाइन सिक्स फिफ्टी, यहाँ से आप देखिए टेन, टेन और नाइन नाइनटीन, वन कैरी, ये आपका फोर्टी नाइन, ये आपका बेसिकली सेवन यूनिट आएगा। हमें नहीं निकालना, हमें बस अपने क्वेश्चन को प्रूफ करना जो दे रखा है, ठीक है। पी एस के बाद हम निकाल लेते हैं आर एस, ठीक है।
माइनस सेवन माइनस माइनस हो गया प्लस फोर माइनस वन का square plus seven minus one का स्क्वायर, ठीक है। तो आर एस आ जाएगा। तो ये हो गया आपका टू का स्क्वायर फोर, और ये हो गया आपका थ्री का स्क्वायर नाइन, ये हो गया आपका सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, बेसिकली ये फोर्टी नाइन यूनिट, ठीक है। तो आर एस, आर एस के बाद क्यू आर निकाल लेते हैं। क्यू आर, क्यू आर अपना आ गया, तो यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा इसका स्क्वायर सिक्स माइनस फोर का स्क्वायर प्लस, और यहाँ पे आपका टेन माइनस सेवन का स्क्वायर, ठीक है। तो क्यू आर आपका आ जाएगा, ये आपका सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, सभी में साइड्स इक्वल आने वाले हैं, ठीक है। बट फिर भी चेक करते जा रहे हैं कहीं कैलकुलेशन गड़बड़ ना हो, इसीलिए। Q R P Q, P Q में आपका देखिए पी ये क्यू, वन माइनस माइनस तो प्लस हो गया, और इसका स्क्वायर थ्री माइनस सिक्स का स्क्वायर प्लस फोर माइनस टेन का स्क्वायर, ठीक है। P Q is equal to यहाँ पे आपका आ गया टू का स्क्वायर होता है फोर, और यहाँ से थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, यहाँ पे आपका होता है सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, तो यहाँ से आपका फोर्टी नाइन यूनिट्स। चलिए सारे साइड्स तो हमारे हो गए बराबर, सारे साइड्स हो गए हमारे इक्वल, ठीक है। तो अब हमें डायगोनल्स को बराबर नहीं दिखाना, तभी यही रोम्बस प्रूव होगा। डायगोनल के लिए भी निकाल लेते हैं, डायगोनल पी आर, इसमें देखिए आपका पी आर है और क्यू एस है हमारा डायगोनल। पी आर निकालते हैं, वन माइनस, ये आपका माइनस में ऑलरेडी तो प्लस हो जाएगा। यहाँ पे आपका देखिए थ्री माइनस फोर का स्क्वायर और यहाँ पे फोर माइनस सेवन का स्क्वायर। पी आर बेसिकली कितना आ जाएगा, तो यहाँ से अगर आप देखेंगे, चलिए ये आपका आ जाएगा सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ये आपका आ जाएगा वन का स्क्वायर वन, और ये आपका आ जाएगा सेवन में फोर गया तो डैट मीन्स थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन।
टेन हो गया, टेन और यहाँ पर फोर्टी सिक्स हो जाएगा, फोर्टी सिक्स यूनिट्स, ठीक है। तो कैलकुलेशन अपना चेक करेंगे। ये हो गया आपका, अच्छा यहीं पर स्टार्टिंग में ही गड़बड़, क्या गड़बड़ हुआ यहाँ पे देखिए, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है, वन का स्क्वायर ये सही है, ये आपका ठीक है, ये भी सही है। यहाँ पे आपका थोड़ा करेक्ट कर लेंगे, चलिए थोड़ा सा करेक्शन कर लेंगे आप, यहाँ पे सिक्सटी फोर हो जाएगा, ठीक है। टेन आप ऐड करोगे यहाँ पे सेवेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है, तो सेवेंटी फोर यूनिट्स। चलिए छोटे छोटे गलती हो जाती है, हम भी इंसान हैं। चलिए तो करेक्शन हो गया आपका सेवेंटी फोर यूनिट्स। अब डायगोनल निकाल लेते हैं, पी आर के बाद क्यू एस निकाल लेते हैं, ठीक है। क्यू एस निकालेंगे हम तो क्या आ जाएगा, Q S minus one minus already है, प्लस हो जाएगा। इसके बाद आपका सिक्स में आप वन माइनस करोगे, उसका स्क्वायर करोगे, और यहाँ पे ten minus one, ten minus one का स्क्वायर, ठीक है। तो क्यू एस कितना आ जाएगा, ये देखो फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन, ये हो जाएगा आपका फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, ऐड कर लेंगे। ये हो गया आपका six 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 twelve one carry, और यहाँ पे टेन वन, टेन और वन इलेवन, इलेवन और वन ट्वेल्व, तो ये आपका इतना यूनिट्स आया। कैलकुलेशन सही है, चलिए कैलकुलेशन पे हम बराबर ध्यान देते हैं। तो यहाँ पे thirteen one fourteen, fourteen one, चलिए सही है, ये सही है। इसके बाद यहाँ पे कैलकुलेशन देखते हैं, चलिए ये भी कैलकुलेशन आपका सही है, six six twelve one carry ten eleven twelve twelve, ठीक है, ये भी कैलकुलेशन सही है। मतलब यहाँ पे डायगोनल जो है हमें दिख रहा है कि यहाँ पर डायगोनल जो है आपका इक्वल नहीं है, डायगोनल पी आर, ठीक है। सो यहाँ से हम कह सकते हैं hence P Q R S is a rhombus. Rhombus ही तो प्रूफ करना था।
सो ये प्रूव हो गया कि ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या है। अलग अलग क्वेश्चंस हैं तो एक जैसे भी नहीं है कि हम छोड़ दें उसको, तो वो चीज़ ध्यान रखना होगा, बनाना ही होगा। तो देखिए डी नंबर क्वेश्चन में आपको डी पॉइंट दे रखा है, माइनस वन फोर और माइनस थ्री, ठीक है। इसके बाद आपके, इसके बाद आपके ए पॉइंट दे रखा है थ्री टू माइनस फाइव। इसके बाद बी का आपका minus three eight minus five, ठीक है। तो सी में आपका दे रखा है माइनस थ्री टू वन। अब देखिए ये सब पॉइंट्स लिख दिए। अब क्या है, देखिए क्वेश्चन है आपका, बुक सामने होना चाहिए तभी आपको समझ में आएगा। सो that D points आपके इतने कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं। ये जो है आपके क्या है, is the circumcentre of triangle A B C. A B C का सरकम सेंटर डी है, ठीक है। तो, तो ये डी जो है सरकम सेंटर है, ये हमें प्रूव करना है with vertices A B and C, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपका देखिए ध्यान देने वाली बात, सरकम सेंटर है मतलब ये एकदम सेंटर पे होगा ट्रायंगल के अंदर, ठीक है। ये आपका ऐसे सारे साइड्स होंगे बराबर, ठीक है। तो, तो देखिए ये जो है इससे सरकम सेंटर होने का मतलब बाहर से एक सर्कल ड्रॉ किया गया है, ठीक है। ट्रायंगल अंदर है, इन सेंटर ये आपका सरकम सेंटर, ये क्या है आपका, ये सरकम सेंटर है। अगर इन सेंटर होता, ये हम इन सेंटर का केस बता रहे हैं, दोनों का आप मिक्सअप मत कर लीजिएगा, ठीक है। इन सेंटर में होता है एक ट्रायंगल के अंदर सर्कल होता है और उसके अंदर आपका एक पॉइंट होगा जो कि सेंटर पॉइंट होगा, ठीक है। तो इन सेंटर इसको बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे सरकम सेंटर दे रखा है, मतलब इस तरह डायग्राम बनेगा, ठीक। इसको अभी ध्यान मत दीजिएगा, ठीक है, साइड कर दिए। चलिए अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ए बी बराबर बी सी बराबर, सॉरी ए डी बराबर बी सी बी डी बराबर सी डी दिखाना है, ठीक है। प्रूव हो जाएगा इससे। रेडियस है ना ये, क्योंकि रेडियस है ये सर्कल का, रेडियस कहीं से भी लो आपका क्या होगा, इधर से भी अगर लेते हैं तो ये आपका क्या होगा, सेम होगा सभी के रेडियस। एक सर्कल में क्या होगा, कहीं से भी आप रेडियस लो बराबर आएँगे, तो ये आपका क्या होगा, सरकम सेंटर है अगर, तो ये रेडियस, ये रेडियस, ये रेडियस सभी बराबर। तो एडी हम निकाल लेते हैं, तो ए है हमारा ये और डी है हमारा ये। तो थ्री माइनस माइनस प्लस और यहाँ से आपका टू, ये आपका माइनस फोर का स्क्वायर, ये आपका हो गया minus five minus minus plus three का स्क्वायर, ठीक है। ए डी कितना आ गया आपका, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, टू का स्क्वायर फोर, ये आपका टू का स्क्वायर फोर। चलिए इसको कर लेंगे ऐड, तो ये हो गया आपका ट्वेंटी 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 फोर। चलिए इतना यूनिट्स हो गया आपका ए डी। अब बी डी निकालते हैं, बी डी निकालेंगे, बी ये डी, तो ये minus three minus minus plus one का स्क्वायर, ये आपका हो गया एट माइनस फोर का स्क्वायर, और यहाँ पे आपका minus five minus minus plus three का स्क्वायर, ठीक है। तो बी डी आपका कितना आ गया, ये हो गया टू का स्क्वायर फोर, ये हो गया आपका फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ये हो गया आपका टू का स्क्वायर फोर। अगर ये बराबर आ रहे हैं ना तो मतलब आपका आंसर बिल्कुल सही जा रहा है, ठीक है। देखिए ये दोनों बराबर आ गए अभी तक। अब देखते हैं तीसरा, देखते हैं सी डी, ठीक है। तो सी डी, सी ए डी, तो माइनस थ्री माइनस माइनस हो गया प्लस, प्लस का वन का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे आपका देखिए ये हो गया टू माइनस फोर का स्क्वायर, और यहाँ से आपका one minus minus plus three का स्क्वायर। सी डी बराबर कितना आ गया आपका, टू का स्क्वायर फोर, ये आपका टू का स्क्वायर फोर, ये आपका फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। यहाँ से आप ऐड करोगे, ऐड करोगे आप तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, मतलब ट्वेंटी फोर का अंडर रूट में आएगा, सॉरी हाँ। तो ये आपका इतना आ गया यूनिट्स। तो यहाँ से हमें पता चला कि ए डी बराबर बी डी बराबर C D root twenty four units. तो hence D is circumcentre, circumcentre of triangle A B C. ऐसा ही कुछ दिया हुआ था, यस हमारा ऐसा ही दिया था ट्रायंगल ए बी सी का, बताओ कि सरकम सेंटर है ये। तो ये हमारा प्रूफ हो गया टेंथ नंबर क्वेश्चन, और ये हमारा लास्ट है इस वीडियो का। कोलिनियर बताना है आपको, so that the points are collinear, ठीक है, पॉइंट्स आर कोलिनियर। चलिए पहला पॉइंट में आपको ए दे रखा है minus two three five, B आपको दे रखा है वन टू थ्री, और आपको सी दे रखा है सेवन ज़ीरो माइनस वन, ठीक है। कोलिनियर होने का मतलब एक लाइन में पॉइंट जो है लाइन कर, उसी लाइन पे लाई कर रहे हैं, ठीक है। ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ठीक है, इस तरह लाई कर रही है। तो आपको देखिए ये जो होगा प्लस ये जो होगा, इस पूरे लाइन को जोड़ देगा ना, तो पूरा ए सी हम कह सकते हैं A B plus B C equals to A C. बस वही लेंथ निकालेंगे ए बी, क्या हो जाएगा यहाँ से देखिए माइनस वन माइनस वन का स्क्वायर, थ्री माइनस टू का square plus five minus three का स्क्वायर। ए बी कितना आ जाएगा हमारा, ये हो गया थ्री का स्क्वायर नाइन, यहाँ पे आपका देखिए वन का स्क्वायर वन और यहाँ पे आपका टू का स्क्वायर फोर, ऐड कर लेते हैं, ये हो गया आपका nine five sixteen, nine five fourteen, sorry यहाँ फोर्टीन होता है, तो अंडर रूट का फोर्टीन यूनिट्स ए बी। अब हम निकाल लेते हैं ये बी सी वाला पार्ट, तो बी सी निकाल लेंगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा, देखिए वन माइनस सेवन का स्क्वायर और यहाँ से आपका टू माइनस जीरो का स्क्वायर और यहाँ से आपका थ्री माइनस माइनस प्लस हो गया इसका स्क्वायर, बी सी यहाँ से निकल के आ जाएगा आपका, ये हो गया सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और यहाँ पे आपका टू का स्क्वायर फोर, यहाँ पे आपका देखिए फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो यहाँ पे आपका आ गया टोटल कितना, तो यहाँ से six plus four ten, ten six sixteen, one carry और यहाँ से आपका four one five, fifty six units आपका अंडर रूट में, ठीक है, ये आपका इतना आया। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं ना, इसका जो है आपको अंदर वाला निकालना है। अंदर वाला मतलब क्या कि हम बेसिकली उसको पेयर में निकाल लेते हैं ना बाहर करके। कैलकुलेशन आपका सही है, चेक करेंगे यहाँ पे, कैलकुलेशन तो सही है। चलिए यहाँ पे टू का स्क्वायर हो गया फोर, यहाँ पे वन का स्क्वायर, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर, चलिए सही है। तो यहाँ से आपका क्या होगा, इसका देखिए रूट निकालना है, कैसे निकालते हैं इजी वे में। सेवन टू जा फोर्टीन होता है हमारा, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन ऑड है, टू एक ही है, मतलब यही रह जाएगा, ठीक है। आपका यही यही एज it is आपका रूट में आपका फोर्टीन यूनिट्स रह जाएगा। इसके बाद आपका यहाँ पे फिफ्टी सिक्स का निकालते हैं, एट सेवन, सेवन एट जो फिफ्टी सिक्स, एट में से आपका देखिए टू का क्यूब करेंगे तब एट आता है, मतलब two into two into two तीन बार करेंगे, तो तीन बार में से क्या करेंगे, दो बार को हम एक पेयर बनाएंगे तो बाहर निकल जाएगा और एक अंदर रह जाएगा टू, और साथ में हमारा क्या रह जाएगा सेवन, सेवन एट जो फिफ्टी सिक्स होता है, सेवन इंटू टू बाहर रह जाएगा, मतलब टू रूट फोर्टीन यूनिट्स बन गया। तो इसके बाद अब हम बीसी को निकाल लेने के बाद हम निकालेंगे इस पूरे का एसी।
ए सी ये हो गया हमारा माइनस टू माइनस सेवन का स्क्वायर, ठीक है। तो और यहाँ से आपका थ्री आ जाएगा, थ्री माइनस जीरो का स्क्वायर, और यहाँ से आपका आ जाएगा ये देखिए माइनस टू माइनस सेवन, यहाँ पे माइनस थ्री माइनस जीरो का स्क्वायर, और यहाँ से आपका फिर आ जाएगा five, five minus minus plus हो गया इसका स्क्वायर। हम्म, इसका नीचे लिख लेते हैं, तो यहाँ से आपका आ जाएगा, यहाँ से आपका आ जाएगा माइनस आप करोगे तो ये कितना आ जाएगा, जुड़ जाएगा ये बेसिकली, ठीक है, जुड़ेगा। तो यहाँ से आपका आ जाएगा नाइन, नाइन का स्क्वायर होता है एटी वन, और यहाँ से थ्री का स्क्वायर नाइन, यहाँ से आपका सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, जोड़ दोगे आप इसको, ये देखिए कुछ नहीं, ये थोड़ा डिफरेंट आ रहा है, सिक्स वन सेवन, सेवन और सिक्स, सेवन और नाइन, ठीक है, सेवन और नाइन होता है आपका सिक्सटीन, वन कैरी, थ्री और एट, तो यहाँ पे एक हम जोड़ दिए कैरी वाला, तो फोर, फोर और एट होता है ट्वेल्व, तो इतने यूनिट्स हो गए। इसका बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। वन ट्वेंटी सिक्स का रूट करना हमें, कैसे करेंगे देखिए, वन ट्वेंटी सिक्स का रूट अगर आपको करना है तो आप प्राइम फैक्टराइजेशन का यूज़ कीजिए, मेथड बहुत ईजी है, प्राइम फैक्टराइजेशन आप कर लीजिए। वन ट्वेंटी सिक्स, टू से टू सिक्स जा टू थ्री जा, थ्री से टू वन थ्री सेवन, मतलब यहाँ से दो का पेयर बनेगा, थ्री थ्री बाहर आ जाएगा और अंदर फोर्टीन रह जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया। अब ये जो है आपका कैसे प्रूव होगा, प्रूव हमें करना है बेसिकली। तो यहाँ पे आपका देखिए एक लाइन बस लिखना है हमें, ए सी, ए सी हमारा थ्री इंटू आपका रूट फोर्टीन यूनिट्स, ठीक है, ये हमारा है इतना यूनिट्स, ठीक है। और आपका अगर हम B C plus A B करते हैं तो कितना आ जाएगा, root fourteen units plus two root fourteen units, ठीक है। तो टोटल ये थ्री रूट फोर्टीन यूनिट्स होते हैं। और ये आपका A C equals to B C plus A B आ गया, so it is a collinear, ठीक है। आप ये लिख देंगे it is a collinear, ठीक है। तो ये हो गया पहला। आप देखते हैं दो क्वेश्चन, इसमें कितने क्वेश्चन हैं, यस दो बचे हुए हैं, दो भी देख लेते हैं, तो जल्दी जल्दी कर लेते हैं। अपना लास्ट क्वेश्चन है दो, तो ये आपको पॉइंट्स दे रखा है ए का, बी का आपका दे रखा है और सी का आपको दे रखा है।
ठीक है तो पॉइंट्स दे रखे हैं, अब आपको क्या करना है? कोलिनियर बताना है। ए होगा, ये बी होगा, ये सी होगा, ठीक है? इसी से हमें आइडेंटिफाई हो जाता है। चलिए ए बी निकाल लेते हैं। थ्री माइनस माइनस प्लस का स्क्वायर, यहाँ पे माइनस फाइव माइनस ज़ीरो का स्क्वायर, यहाँ पे आपका वन माइनस एट का स्क्वायर। ए बी कितना आ जाएगा? फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, यहाँ पे फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे आपका सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन। ऐड कर लेंगे नाइन, और यहाँ से आप इसको ऐड करोगे तो इसको ऐड कर लेंगे तो यहाँ से नाइन और यहाँ से आपका क्या हो गया नाइन सिक्स, इसको टोटल ऐड कर लेते तो इलेवन, इलेवन और नाइन, इलेवन और nine ten one two twenty, तो टू कैरी, यहाँ से six one seven eight nine, ninety units. ठीक है, तो ए बी आ गया। अब इसी तरह निकाल लेते हैं बी सी। ये आपका माइनस सेवन का स्क्वायर, ये आपका हो गया ज़ीरो माइनस माइनस प्लस, और ये आपका हो गया eight minus minus plus, B C का स्क्वायर, बी सी निकाल रहे हैं बेसिकली। तो यहाँ से आपका हो गया एट, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये हो गया हंड्रेड, ये हो गया आपका एट में सिक्स ऐड कर रहे हैं हम, तो एट में सिक्स यानी कि नाइन में सिक्स ऐड करते हैं तो फिफ्टीन फोर्टीन, फोर्टीन का स्क्वायर, फोर्टीन का स्क्वायर, फोर्टीन का स्क्वायर आप कीजिएगा तो फोर्टीन का स्क्वायर कितना आ जाएगा आपका, फोर फोर सिक्सटीन वन, और यहाँ से वन कैरी तो four five six six one seven one seventy six. ठीक है, ऐड कर लेंगे इसको, six four ten one carry, one carry और यहाँ से सेवन सिक्स, यहाँ पे भी एक ऐड कर दिए। ठीक है, तो चलिए ऐड नहीं करते, चलिए मान लीजिए यहाँ से, तो यहाँ पे आपका एक ऐड करना ही होगा तो फोर्टीन हो गया, fourteen one carry one one two two one three. अच्छा ये फोर्टीन का स्क्वायर देख लीजिए, four four sixteen one four one five और यहाँ से आपका फोर वन टू सिक्स नाइन one, calculation सही है, sixteen one four one five, yes one ninety six आता है, वन नाइन्टी सिक्स इधर ऐड करेंगे तो यहाँ से आपका कितना बढ़ जाएगा आपका नाइन नाइन और यहाँ से आपका ten, one carry, nine six fifteen, fifteen one sixteen, sixteen one carry two one three, ठीक है, इतना आपका यूनिट्स हो गया, ठीक है। तो ये आप करके देख लेंगे। इसके बाद आपका बी सी, अब हम निकाल लेते हैं ए सी का पूरा। ए सी ए और सी, थ्री माइनस सेवन का स्क्वायर, यहाँ से आपका minus five minus minus plus का स्क्वायर और यहाँ से वन माइनस माइनस प्लस और इसका square, A C equals to कितना आ जाएगा, ये देखिए आपका फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ये आपका हो गया फाइव, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ये हो गया आपका सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और इसको ऐड कर लेंगे टोटल को, तो यहाँ से आपका नाइन और ये देखिए ये बिल्कुल यही आ रहा है आपका रूट नाइन्टी यूनिट्स, ठीक है, ठीक है। तो इतना आ रहा है, इसको ऐड कर लेंगे तो इतना आ रहा है। अब हमारा जो है जब ये इतना आ रहा है तो अब हम यहाँ से इसके अंदर वाले पार्ट्स को निकालेंगे, ठीक है। तो that means यहाँ से आपका नाइन्टी है अगर, तो नाइन इंटू टेन है, ठीक है। नाइन इंटू टेन यानी कि नाइन, थ्री थ्री या नाइन, तो थ्री बाहर आ जाएगा, टेन तो टू इंटू फाइव बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो थ्री रूट टेन यूनिट्स हो जाएगा, यहाँ से भी थ्री रूट टेन यूनिट्स, ठीक है। तो यहाँ पे समझ पा रहे हैं। और यहाँ से आपका थ्री सिक्सटी आ रहा है, कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ नहीं है, चेक करते हैं, माइनस ये और यहाँ पे ज़ीरो माइनस टेन, ठीक है, माइनस माइनस प्लस, यहाँ से एट माइनस माइनस प्लस, ठीक है। तो ये आपका कैलकुलेशन बिल्कुल सही है और रॉन्ग नहीं है। तो अच्छा एक चीज़ देखिए, यहाँ पे आपका नाइन, नाइन और सिक्स होता है फिफ्टीन, फोर्टीन, फोर्टीन का स्क्वायर, चलिए करेक्ट है ये। तो मतलब कुल मिला के ये सब सही है हमारा क्वेश्चन, ये सब सही है, आंसर भी आपका आएगा। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए thirty six into ten, ten तो अंदर रह जाएगा, सिक्स बाहर आ जाएगा, ठीक है, समझ पा रहे हैं। अब इसको ऐड करेंगे हम, तो देखिए ए बी और बी ए सी को ऐड करेंगे, plus A C equals to आ जाएगा हमारा सिक्स रूट टेन यूनिट्स, ठीक है। और बी सी हमारा दिया हुआ सिक्स रूट टेन यूनिट्स, तो मतलब ज़रूरी नहीं है कि आपका ए सी ये पूरा हमारा सेम आ जाएगा। अब ये पॉइंट्स क्या हो जाएंगे, बदल जाएंगे। पॉइंट्स तो हम एज यूजुअल माने थे, हमें पता था क्या कि कौन सा यूनिट किसका मतलब लेंथ है क्या है, हमें नहीं पता था। तो मतलब यहाँ पे आपका बी सी, ये बी हो गया, ये सी हो गया और ये आपका ए हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ समझ पा रहे हैं। तो यहाँ से आपका हो गया B C equals to A B plus A C, so hence it is collinear.
Hence it is collinear. तो यहाँ पे आप समझ पा रहे हैं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अधिकतर लोगों को यही लगता है कि एसी जो होगा ना वो बड़ा हो रहा है तो यहाँ पे आपका ये दोनों इक्वल ही आएगा। इस केस में देखिए आपका पॉइंट्स क्या हो गया, अब डिफरेंट हो गया ना, तो ये पहले से आपको मान नहीं लेना है, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन लास्ट है, देख लेते हैं इसको भी, ठीक है। तो इसके बाद आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन में आपको पी दे रखा है point three minus two four, ठीक है। क्यू आपको है वन वन वन, ठीक है, और आपको आर है माइनस वन फोर टू। यहाँ से हम निकाल लेते हैं। अब आपका देखिए कोई भी निकाल ले, ऐसा कैसे होगा, तो देखिए यहाँ पे आपका हम क्या निकाले थे, ए बी निकाले थे, फिर हम क्या निकाले थे, बी सी भी निकाले थे और ए सी भी निकाले थे, मतलब कुल मिला के तीनों पॉइंट निकाल लिए थे। तो यहाँ से भी पी क्यू निकाल लेते हैं। पी क्यू निकालेंगे क्या कितना हो जाएगा, थ्री माइनस वन का square minus two minus one का स्क्वायर और यहाँ से फोर माइनस वन का स्क्वायर। तो यहाँ से आपका आ जाएगा टू का स्क्वायर फोर, यहाँ से आ जाएगा आपका थ्री का स्क्वायर नाइन, यहाँ से आपका आ जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन अंडर रूट का। तो अंडर रूट का आपका यहाँ से कितना आ जाएगा, nine plus nine eighteen, eighteen और फोर, एटीन और फोर अगर हम ऐड करते हैं तो twelve one twenty two, twenty two units. और इसका तो आपका निकलेगा ही नहीं, इसका तो आप रूट निकाल ही नहीं सकते, पॉइंट में आ जाएगा, पॉइंट में हमें निकालना ही नहीं, छोड़ देना है। पी क्यू निकाल लिए, पी आर निकाल लेते हैं। P R three minus already है, प्लस का बन जाएगा, और यहाँ पे आपका देखिए माइनस टू है, माइनस फोर का स्क्वायर और प्लस का, फिर यहाँ पे फोर माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है, पी आर हो जाएगा हमारा। ये देखिए फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, यहाँ पे देखिए आपका सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, और यहाँ से आपका देखिए टू का स्क्वायर फोर अंडर रूट में, ठीक है। तो कैलकुलेशन सही है। चलिए यहाँ पे आपका हो गया टेन, टेन और six sixteen, one carry, three one four, four one five. इसका अंदर वाला निकाल लेते हैं, ठीक है, यानी कि रूट निकाल लेते हैं बेसिकली ये बोलेंगे हम। तो ये एट सेवन जो फिफ्टी सिक्स है, सेवन अंदर रह जाएगा, टू भी अंदर रह जाएगा, मतलब फोर्टीन हो गया, और बाहर क्या निकलेगा टू। क्यों? क्योंकि देखिए एट इंटू सेवन करेंगे तो फिफ्टी सिक्स आता है, इसको हम तीन बार लिखेंगे तो एट आता है और सेवन आता है, तो दो दो पेयर बना लेंगे, ये पेयर बनेगा नहीं तो टू रूट फोर्टीन यूनिट्स, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे इतना समझ में आया।
ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं पी आर, अब क्यू आर निकाल लेते हैं, अब आवर निकाल लेते हैं क्यू आर, तो हमारा कंफर्म हो जाएगा वन माइनस माइनस प्लस का, ठीक है। और ये हो गया हमारा वन माइनस फोर का स्क्वायर, ये हो गया हमारा वन माइनस टू का स्क्वायर। ऐड कर लेते हैं, सिंपल ऐड करना है। क्यू आर इक्वल्स टू ये हो गया हमारा टू का स्क्वायर फोर, ये हो गया थ्री का स्क्वायर नाइन, ये हो गया थ्री का स्क्वायर नाइन। तो बेसिकली ये आपका कितना आ जाएगा, यही आ रहा है root root twenty two units, ठीक है। तो ठीक है, तो इतना आ रहा है। अब यहाँ से देखिए आप इन दोनों को आप ऐड करते हो, ये दोनों बराबर हैं, इन दोनों को ऐड करोगे ये मिलेगा आपको। बात समझ में आ रहा है? देखिए कैलकुलेशन बस यहाँ पे चेक कीजिए बस, ये माइनस माइनस हो गया प्लस, यहाँ पे माइनस माइनस और यहाँ पे फोर माइनस टू, ठीक है। टू का स्क्वायर लिखे, यहाँ पे सिक्स का स्क्वायर लिखे, यहाँ पे फोर का स्क्वायर लिखे। कैलकुलेशन में कोई गड़बड़ नहीं है, नहीं है दैट मीन्स ये देखिए यहाँ पे जितना भी हम कॉमन यहाँ पे करेंगे कि क्या चीज़ कॉमन यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे जो भी यहाँ पे रूट थ्री रूट टेन आया, थ्री रूट टेन आया, दोनों को जोड़ के इतना आ गया, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे अगर ये और ये कॉमन आ रहा है तो इन दोनों को जोड़ के डेफिनेटली आपको ये आना चाहिए, ठीक है। ये नहीं आता दैट मीन्स गलत है। तो यहाँ पे देख लेते हैं Q R plus P R कितना होता है हमारा root twenty two plus root twenty two, ठीक है। ऐड कर लेते हैं, टू रूट ट्वेंटी टू होगा, होगा तो ये चीज़, चलिए ये चीज़ होगा। अब ये जो है इसके बराबर आएगा ये, कैलकुलेशन में बस आपको चेक करना है, ठीक है। यहाँ से P R equals to Q R plus P R, so hence it is collinear, ठीक है। एक बार फिर बोल रहे कैलकुलेशन चेक कीजिएगा, कैलकुलेशन गलत नहीं ना है। ये वाला calculation P R three minus minus plus minus minus और यहाँ पे माइनस फोर माइनस टू, ठीक है। टू का स्क्वायर फोर, यहाँ से आपका सिक्स का स्क्वायर थर्टी। तो देखिए यहाँ पे आपका जो है यहाँ पे अभी नोटिस कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि यहाँ पे भी आपका गड़बड़ है। RS Aggarwal ने मतलब बहुत मतलब यहाँ पे इसमें, इस चैप्टर में बहुत ही ज़्यादा आपका प्रिंटिंग मिस्टेक है। सही करेंगे, यहाँ पे माइनस टू आप लिखेंगे तभी आपका आंसर आएगा, ठीक है? क्योंकि हम अभी देखें कैलकुलेट करके कि ऐड कर रहे हैं ना तो नहीं आ रहा वो चीज़। क्यों नहीं आ रहा ना? प्रॉब्लम यही हो रहा है। देखिए, ये जो है माइनस टू यहाँ पे चेंज हुआ, यानी कि क्यू आर और हमें पी आर में चेंज लाना होगा। क्यू आर ये देखिए आपका माइनस तो यहाँ पे वन माइनस माइनस प्लस तो वन प्लस थ्री थ्री का स्क्वायर नाइन चलिए ये सही है। और यहाँ पे हमारा जो है पी आर ये देखिए फोर माइनस माइनस हो गया प्लस तो ये हो गया सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स चलिए थर्टी सिक्स कर दिए। तो ये थर्टी सिक्स होने से क्या हो जाएगा? Six plus six twelve twelve plus six फिर आपका eighteen one carry one carry three three six seven one eight eight ठीक है? एटी एट यूनिट्स ठीक है? अंडर रूट में। इसको अब आप बाहर निकालोगे तो आपका आ जाएगा two root twenty two units ठीक है? तो अब ये क्या आंसर जो है आपका बिल्कुल ठीक आएगा, ठीक है? सो आई होप ये बाकी का प्रोसेस जो है कर चुके थे, ठीक है? तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक कीजिएगा। Subscribe the channel for more videos press the bell icon for the notification notification के लिए आप Bell icon को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियोस आएँगी नेक्स्ट की, वो आपको पता चल जाए, ठीक है? सबसे पहले आप तक आए। सो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care thank you so much.